मिश्रण में मैं जब्सें पहले तो मैं नाइक साब को धन्यवाद देता हूं कि इस्खुलादिवेशन में तमाम लोगों की आप जवाब दे रहे हैं और अधिकतर गैर मुस्लिमों को लोगों को जवाब दे रहे हैं मेरा जवाब यह है मैं तिलोक्शन जेन, नगर परिषद उपाताईश कि सन्गंज मैं जेन धर्म में, जेन परिवार में जन्म हुआ हूँ और अधिकतर जो दो घर में जन्म लेते हैं उसी धर्म का पालन करते हैं लेकिन मैं इन्सानियत धर्म मानता हूँ और तमाम धर्म की कितावों को पढ़ता हूँ और तमाम लिखी वी अच्छी बातों को मैं गैन करता हूँ लेकिन एक बात आज जानना चाहता हूँ कि आप यहां केवल जैसा मुझे सुनने में और देखने में अभी पढ़ रहा है कि आप जो बात कह रहे हैं केवल इसलाम धरम की कि आखरी बात इसलाम धरम की सारी बातों को आप कबूल करवा रहे हैं और इसलाम धरम को सुरोपरी मान रहे हैं मैं भी माननूंगा अगर आप मेरी बात को अभी इसाई धरम भी है बोत धरम भी है जेन धरम भी है और सिख धरम भी है हिंदुन धरम भी है और धरम क्या है धरम तो मैं मानता हूं पानी का धरम ठंडा है सुरी रोशनी देता है उसका धरम है चांद रोशनी देता है वो धरम है हवा का बैना वो धरम है यह संपरदाएं है या क्या है या किसको मानना चाहिए य क्या हम नहीं मानने हैं तो उसमें हमारा क्या नुक्सान है इसको जरा तमाम बातों को मेरा सफस्टिगन चाहिए कि किस धरम को मानने से और किस बात को मानने से मनुस्ट का अकल्यान हो सकता है मायस्वार ने बहुत अच्छा सवाल पोचा है और बहुत एह्म सवाल पोचा है वोह कहते किtez तक वह इंसाने धरम में मानते है सारी मद़ाब किताब को पढ़ते है लकिन यह देह रहें कि जाकेर बाकी लोग का हुआला देखे लेकिन इसलाम कहते है कि इसलाम फाइनल है इसलाम में ने आप जैसा का इसलाम में ने बाई साब ये मैं नहीं कह रहा हूँ ये वेद में लिखा है अगर वेद में लिखा है कि आखरी आउतार कल की आउतार है अगर लिखा है तो मैं उस चीज़ को रिकालने सकता हूना मैंने तो नहीं लिखा हूं उसी तरीके से बाइबिल में लिखा है आपने का बाइबिल का आपने का वेट का बाइबिल में लिखा है बाइबिल पढ़ेंगे गॉस्पेल ऑफ जौन चैप्टरि नमर 16 वर्स नमर 12-14 निसा अले सलम कहते हैं I have many things to say unto you, but he cannot bear them now, for he when the spirit of truth shall come, he shall guide you unto all truth. He shall not speak of himself, all that he shall speak. ये दे रहे हैं कि एक आखरी पैगंबर, महम्मद सुल्लाव सुल्माने वाले, ये मैंने तो बाइबल नहीं लिखी ना, मैंने तहकी की, अगर मैं तहकी करें दाबा के बोलो, डॉक्टर जाकिर नाइक, आप जो कह रहें बाइबल में, बाइबल में नहीं है, लेकिन आपने कभी ये नहीं सुना, आप अजीब बात सुन रहे हैं, तो आपको अजीब लग रहा है, और भोत लोग का अजीब लग रहा है, कुछ लोग कबूल करें, कुछ लोग कबूल करने से डरते फरक ये है नहीं नहीं सुनिए भाई तो ये आप बोलना चाहिए जाकिर भाई बाईबिल में गॉस्पल आफ जॉण चाप्टर 12 वर्स 14 है ही नहीं अब लेगे हो बाईबिल पढ़ो मेरी बात ये कलकी पुरा नहीं कहने आपकी किताब में लिखा है तो मैं चुपा तो नहीं सकता हूँ ना मैं क्या कहता हूँ कि सारी धार्मी किताब को लो और यकसा है वो फॉलो करो तो यकसा नहीं उसको छोड़ दो ना तो अक्सर जितने एहम मजभब है चाए हिंदू मजभब है चाए भुद मजभब है चाए इसायत है चाए जुडाइजम है चाए इसलाम है सारे में यकसा लिखा है आप अगर पढ़ेंगे हिंदू मजभब की किताब वेद पढ़ेंगे बाइबल पढ़ेंगे Old Testament, New Testament, Judaism, Christianity, Islam ये चारो मेन मजभब को आप लेंगे सब में लिखा है खुदा एक है उसका कोई यक्स नहीं है आखरी पैगंबर मुहम्मद صلى लुए नहीं है तो मैं सोरी चुपा सकता हूँ मुसल्मान भी चोग जाते इसलाम और हिंदुज्ज्ज्ज्ज्ज्ज्ज्ज्ज्ज्ज्ज्ज्ज्ज्ज्ज्ज्ज्ज्ज्ज्ज्ज्ज्ज्ज्ज्ज्ज्ज्ज्ज्ज्ज्ज्ज्ज्ज्ज्ज्ज्ज्ज्ज्ज्ज्ज्ज्ज्ज्ज्ज्ज्ज्ज्ज्ज्ज्ज्ज्ज्ज्ज्ज्ज्ज्ज् करने लगूं कि हिंदू मदब और इसलाम में डिफरेंस क्या है तो और लंबी तक्री कर सकता हूं में लेकिन मेरा काम है लोगों को जोड़ना लोगों को तोड़ना नहीं लेकिन जोड़ते वक जब मालूम पढ़ रहा है अगर बाकी के धार्मिक गुरू अपने लोग से नही कह रहें कि उनके किताब में लिकाए क्या खुदा एक है खुदा के लावा किसी की और पूजा नहीं करना चाहिए आकरी पैगमन अमद व्रासन के उनकी गलती है मेरी गलती क्या है और मैं तो खुले मंच में बोल रहा हूं और मैं कहता हूं कि आओ आओ आपके धार्मिक क्यों अगर गलती है बेटके हम डिसकेशन करेंगे जिस तरीके से मैंने शीशी रवीशंकर के साथ किया था शीशी रवीशंकर हंदुस्तान में हंदुस्तान में सबसे जादा माने जाने वाले इन स्क्रिप्टर्स में शीशी रवीशंकर है उनके साथ मुनादरा किया मैंने ओपन स्टेच के अपर ओपन ली तो इसके अंदर अगर हग बास सामने आ रही है लोग हग कबूल कर रहे उसमें क्या है आप मुझे इसी कोई चीज ले क्या हो जो मैंने मानता हूँ और कुरान और वेद में लिके मैं फौरान मानूँगा अब एक चीज़ पेश करो मुझे एक जो कुरान और वेद में लिकाए इसमें मैं अमल ने करता हूँ फौरान अमल करूँगा है साथ समझे रहे हैं क्या मूल रहा हूँ मैं इसको कहते है इंसानियत खाली मूँ से बोलना इंसानियत क्या है यह तो पॉलिटिशन के काम हो गया मैं सब में मानता हूँ सब में मानता हूँ सब में मानता हूँ तो अमल तो करो जो आदमी अमल ने करता है सिर्फ मूँ से बोलता है वो तो माफ करना मेरे हिसाब से यह ढोंगी है वो जितने लोग आते प्लाटफॉर्म पे बोलते हैं सरव धरम एक है वो ढोंगी है उन्होंने अपने किताब ही नहीं पढ़ी है ऐसे ढोंगी लोग से क्या बात करना मैं हक्की बात कर रहा हूँ आप एक चीज मुझे दिखाओ जो कुरान अवेद में लिखे मैं फ़वरान म मुमालिक में जाके बोलता हूँ इसलिए लोग मुझे से डरते हैं यह आ जाएगा तो पोल खुल जाएगा हमारे दुकान बंदो जाएगी लोग बोलते हमारे दुकान बंदो जाएगी मैं जब जानता हूँ मैं हक के अपर और जैसा अपने सुबा में कहा था कर लोग विर क्रिशानिडी मदभब का हो, कोई भी शख्स जो दस अजार पबलिक, कोई भी हिंदू, कोई भी क्रिश्चन दुनिया में जो अपने खुद की तक्री पे दस अजार लोग को गैधर कर सकता है, यहां माशाला लोग इतने लोग हैं, यहां तक्रीव नच पांच, दस लाग लो क्योंकि मैं हक्की बात करता हूँ, खाली बोलना सर्व धर्म क्या है, मैं सच्छी में लोग को एक करने चाहता हूँ, जो कुरान में लिखा है, जो वेद में लिखा है, जो बाइबल में लिखा है